अस्सलाम अलेकुम वेलकम टू माइ चैनल आज हम बनाने जा रहे हैं चिकन जहां आ रहा है हम ने लिया है यहां 1.5 kg चिकन अच्छी तरह से वाश कर लिया है और लेग में कट्स भी लगा दी है जिसे मसाले अच्छी तरह से लेग में चले जाए यहां लिया है 100 ग्राम फ्रे प्याप्तिम सैस की प्याज का एक निम्भू एक चोटी को टोरी अल्य यत्थे नियाप पती दो टीज़ सबुन तावी मिर्चुटINGING उस कालि मिर्च आ कि हमने इस मसालों को ग्राइंड कर लिए है अब जब हम आपको दिखाए थे वो सारे मसाले हम चिकन के अंदर लगा देंगे अच्छे से mix कर लेंगे यह प्यास हरी मर्च नमा काली मर्च जो भी मसाले हम ने आपको दिखलाए थे सारे मसाल एक साथ मिलाके ग्राइट के लिया है No ओर गडेस का दिया क्लिया है 1ग पारग को सैंब सब देंग और अब सी मसालों को आच्छे हमने या लिया है तीन बड़े साइज के प्यास बारी कके गटा है 50 ग्राम अदरक ऋबारी ककी हुए पचास ग्राम लहसुन बारीक कटा हुआ, दाइस ग्राम फ्रेश दही, एक कटोरी हरी धनिया पत्ती, दो टेबल स्पून धनिया पाउडर, दो टी स्पून गरम साला, दो टी स्पून अनारदाना, दो टी स्पून कश्मीरी लाल मिर्च, वन टेबल स्पून काली मिर्च 3 तेज पत्ता, 4 सूखी लाल मिर्च, 1 टेबल स्पून कसूरी में थी, 10 लॉं और 5 लाइची हमने बड़ी कड़ाई ली है और उसमें 250 ग्राम ओल डाल के गरम कर लिया है अब हम चिकन में अच्छे से मसाला एक बार फिर से लगा लेंगे उपर नीचे कर लेंगे इसे मसाला फिर से अच्छे से चिकन पर लग जाए अब हम इसमें चिकन डाल के फ्राई करेंगे देखे समहाल के डालना जो नए बनाने वले हैं उन्हें मैं बता रहे हूं बहुत छीटे आती हैं आप अपना ख्याल रखिए और ध्यान से कोकिंग कीजिए इसे हमें हाफ फ्राई करना है फुल फ्राई नहीं करना हाफ फ्राई इसलिए क्योंकि ग्रेवी में भी पकेगा अब हम आपको दिखाएंगे कि क्यासे करना है फ्लेम हमने फुल कर ली है अब हम इसको थीवी धीरे से हलका हलका सा पीचे से ऐसे कर लेंगे जिससे मसाला चिपके नहीं चिकन नहीं चिपके अब ये चिकन हो गया है हाफ फ्राई हो गया है देखिए बिखा रही हूँ चला के आपको ये देखिए हलका हलका सा ब्राउन कलर आ गया है इस पर ये अभी हाफ राई हुआ है बस हमें इतना ही इसे निकाल लेना है अब हम इसे निकाल लेंगे हमने इसे निकाल लिया है ये देखिए ऐसे हम सारे चिकन अपने फ्राई कर लेंगे जो बचे को चिकन है सबको फ्राई करना है इसे ही यहां हमने बड़ी कड़ा ही ली है और इसमें धाई सब्राम ऑइल डालके गरम कर लिया है अब हम इसमें डालेंगे तेज पत्ता सुखी लाल मिर्च लॉंगे लाइची कसूरी मेथी और कुटी हुई हरी मिर्च अब हम इसको चटकने तक पकाएंगे असी चला लेंगे विसाल अब चटक गया है अब हम इसमें प्यास डालेंगे wordt कटी हुई बारीत प्यास ये हमने डाल दी है अब हम इसको गुलाव लाने तक भूनेंगे प्यास को पिंक हो जाने ची है ब्राउन न्यियो ना चीए गोल्डेन न्यियो ने चीए पिंक होने चीए जैसे सोफ्ट कलर आ जाता है सोफ्ट हो जाती है प्यास उतना अब हम इसमें अध्रफ लस्सुन डाल लेंगे त्यास हमारी पिंक हो चुकी थी अब हम इसको दो मिनट के लिए फिर से पकाएंगे धस्ट टी लुब हमारी राद बेचर तर्मूधा, की वीवाव, पुद। टूज के लिएना ड्लफ चाया ही कि रutil같नी बयाँक state अब टानी पनाभा सिसर मेवारीी है पाद से प SI statement आप его बाद, का लिए ही आपनाभा सी खाया, шयाb Oh जय है, की श análर कापने हा seule दो मेर्टे से पका चुकी हैं अब हम इसमें डालेंगे अपने सूखे मसाले यह देखिए जितने भी सूखे मसाले थे हम सब इसमें डाल देंगे धनिया, घर मसाला, अनारदाना, नमक, काली मिर्च और लाल मिर्च पाउडर अब हम इसको अच्छे से चला लेंगे मसाला फिर्कुड मिल जाए और हम इसमें चार साइमल पानी डालेंगे यह आप दो बार देख रहे हैं, मैंने इसमें दो बार पानी डाला है यह सारा पानी चार साइमल है, आप एक साथ इसको डाल सकते हैं मसाले पर यह ओल आने लगा है अब हम इसको धाग देंगे, दस मिनट बाद हम इसे देखेंगे दस मिनट हो चुका है यह देखिए, बहुत अच्छी तरह से भून गया है, पानी बिलकुल खुशक हो गया है और बहुत अच्छे से उपर आ गया है, कितना प्यारा कलर लग रहा है, देखिए कश्मीरी लाल मिर्च का कलर तो बहुत ही मज़े का होता है, लुकुल रड रड दिखता है अब हम इसमें धही डाल देंगे दही डाल के अच्छे से चला लेंगे ध्यान रखिए, धही हमेशा धीमियाच पर डालनी चाहिए गरम-गरम मसाले में कभी भी धही नहीं डालनी चाहिए आप पहले धीमियाच कर लेजे, जो मसाला थोड़ा उबलना बंद हो जाए तब उसके अंदर धही डाल लेजे फिर उसे अच्छे से मिक्स कर लेजे और फिर अपनी आज तेज कर लेजे अब उबाल आ गया है जई भी अच्छे से मिक्स हो चुकी है, उबाल भी आ चुका है, पानी भी खोशक हो गया है इसका अब हम इसमें चिकन डाल देंगे सारा चिकन हमने इसमें डाल दिया है, जो हाफ डन किया हुआ था, हाफ प्राई जो हम इसको अच्छे से मिला लेंगे और चिकन को फूलेंगे देखें हम चिकन को भून रहे हैं बहुत ही अच्छी खुश्बू आ रही है अनारदाना का फ्लेवर तो ला जवाब होता है आप इस अमने लोकल मार्कित में असानी से पर्चेस कर सकते हैं अब यह भून चुका है अब हम इसमें 100 ml पाने डालेंगे इसको हलका सा ओपन नीचे करेंगे चलाएंगे अब हम इसको 10 मिनट के धाग करेंगे जिससे पानी भी चल जाएंगे चिकन बल जाएंगे यह देखिए दस मिनट हो चुका है मैंने गैस आफ कर दिया है और चिकन बनके तयार हो गया है लजबी इस चिकन जहां आ रहा यह देखिए चिकन अच्छे से पक चुका है अब हम इसमें हर धनिया कार्णिश करेंगे यह आप अपने महमानों को खिलाएए खुद खाएए बच्चे को खिलाएए बहुती लजीज डिश है एक बढ़ ट्राइए कीजिए इंशालला आपको पसंद आएगी यह देखिए हमने डिश आउट कर दिया है याज निम्बू और गर्म गरम नान के साथ हमने सर्फ किया है ट्राइए कीजिए और कमेंट अक्शन में बताइए कर दिया कर दिया हमने बताईए